Hello friends, welcome to JCCB exam info. दोस्तों, JCCB exam info में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं बीएड में जो एडमिशन हो रहा है सेशन 2021-23 में, उसमें सेकंड राउंड काउंसलिंग से रिलेटेड इंपॉर्टेंट जो है नोटिस रिलेटेड हम लोग आज देखेंगे कि कब से बीएड का सेकंड राउंड काउंसलिंग होने जा रहा है। जैसा कि फर्स्ट राउंड काउंसलिंग हुआ था उसमें एडमिशन हो गया था, उसका काउंसलिंग हो गया, अब सेकंड राउंड काउंसलिंग होने जा रहा है। तो जो जो स्टूडेंट सेकंड राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट होना चाहते हैं वो लोग से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें कि क्या क्या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स कैसे करना है, सारा कुछ जो नहीं किए थे फर्स्ट राउंड काउंसलिंग किसी कारणवश अगर जिनका फर्स्ट राउंड काउंसलिंग छूट गया था उन लोग के लिए एक चांस है कि सेकंड राउंड काउंसलिंग उन लोग का होगा। कब से होने जा रहा है, फ़ी कितना रहेगा, सारा कुछ हम लोग यहाँ पे देखेंगे। और अगर आप रिजल्ट देखना चाहते हैं final merit list का तो वो भी आई बटन में आपको मिल जाएगा। PDF उसका नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम का, वहाँ पे ज्वाइन हो जाइए। बीएड का final merit list, allotment list, first round counselling का सारा कुछ वहाँ पे अवेलेबल है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं बीएड पाठ्यक्रम बीएड कोर्स के शैक्षणिक सत्र 2021-23 में नामांकन हेतु द्वितीय ऑनलाइन साक्षात्कार से संबंधित जो है महत्वपूर्ण सूचना यहाँ पे दिया हुआ है। बीएड पाठ्यक्रम बीएड कोर्स में शैक्षणिक सत्र 2021-23 में नामांकन हेतु प्रथम ऑनलाइन साक्षात्कार से संबंधित जो है अभ्यर्थियों के बीएड संस्थानों में नामांकन उपरांत रिक्त बचे सीटों पर नामांकन हेतु द्वितीय जो सेकंड ऑनलाइन साक्षात्कार जो है 8 नवंबर 2021 से आयोजित की जा रही है। 8 नवंबर से इस साक्षात्कार में वैसे सभी अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं जो प्रथम साक्षात्कार में शामिल नहीं हुए हैं या जिन्हें उक्त साक्षात्कार से सीट आवंटन नहीं हुआ है या सीट आवंटन होने के उपरांत भी नामांकन नहीं ले सके हैं। मतलब जो जो स्टूडेंट इसमें फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में शामिल नहीं हुए थे वो भी ले सकते हैं, साथ ही जिनका सीट जो कहीं पे नहीं मिला था वो भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, साथ ही जिनका सीट आवंटन होने के उपरांत भी नामांकन जो नहीं ले पाए हैं वो लोग का। तो उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट है कि वैसे अभ्यर्थी जो आवेदन में स्नातक का प्राप्तांक प्रतिशत, आरक्षण की कोटि मतलब रिजर्वेशन की कोटि SC ST OBC BC1 BC2 ये सब उत्तीर्णता विश्वविद्यालय का राज्य गलत दर्ज करने के कारण आवंटन या नामांकन से वंचित रह गए हैं। किसी कारणवश किसी का अगर गलती हो गया था नंबर में, जो ग्रेजुएशन का मार्कशीट था उसमें कितना नंबर आया था वो सब अगर वंचित रह गए वो लोग भी जो है 8 नवंबर 2021 से 12 नवंबर 2021 तक पुनः लॉगिन करके आवश्यक सुधार कर सकते हैं और पार्टिसिपेट कर सकते हैं सेकंड राउंड काउंसलिंग में। डेट याद रखिएगा, जो एडिट का डेट है 8 नवंबर से लेकर 12 नवंबर के बीच आप पुनः लॉगिन करके आवश्यक सुधार कर सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ अभ्यर्थियों को नामांकन के समय आवंटित सीट के अनुरूप प्रमाण पत्र अनुशंसित संस्थान में प्रस्तुत करना है, अनिवार्य है। साथ ही अभ्यर्थियां उसी आरक्षण कोटि का दावा करेंगे जिसका प्रमाण पत्र उनके पास उपलब्ध है। मतलब अगर एससी है तो एससी का आपके पास जो है कैटेगरी सर्टिफिकेट होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, नहीं तो आपको जो है यहाँ पे लाभ नहीं मिलेगा। आरक्षण का कोटि दावा करेंगे तो आपको आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा।
और किस फॉर्मेट में रहेगा आपका सर्टिफिकेट वगैरह, किस लेवल का रहेगा, जाति आवासीय आय, ये सब वो भी आप आई बटन से देख सकते हैं। CO level, SDO level, DC level, वो सब भी वहाँ से आपको एक आइडिया हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे देख सकते हैं कि वैसे अभ्यर्थियों जो first round counseling में नामांकित है तथा रिक्त बचे सीटों पर संस्थान परिवर्तन चाहते हैं। मान लीजिए कि आप चाहते हैं कि हम दूसरा कॉलेज में एडमिशन लेंगे और जो कहीं पे एडमिशन करा लिए हैं first round counseling में, तो वे भी इस साक्षात्कार में शामिल हो सकते हैं। यदि second round counseling में मान लीजिए उनको कुछ सीट जो है पुनः री अलॉटमेंट हो जाता है, तो जो पहले मिला हुआ था उन्हें नए आवंटित संस्थान में नामांकन लेना अनिवार्य होगा, क्योंकि उनके पूर्व का नामांकन जो है स्वतः रद्द हो जाएगा। तो ध्यान से जो जो एडमिशन ले लिए हैं वो लोग कैंडिडेट के लिए बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पे बात बोला गया है कि काउंसलिंग सोच समझ के करना है, नहीं तो आपका इधर भी नहीं रहेगा ना उधर भी एडमिशन आपका हो पाएगा, रद्द हो जाएगा। तो अगर सीट second round counseling में पार्टिसिपेट होना चाहते हैं, अगर कहीं सीट अलर्ट होता है तो आपका फर्स्ट राउंड जो काउंसलिंग रहेगा, जहाँ जिस कॉलेज में कराएँ थे फर्स्ट राउंड में, वहाँ पे ऑटोमेटिक जो आपका कैंसिल हो जाएगा। और सेकंड राउंड काउंसलिंग में जो आपका सीट अलर्ट होगा उसमें आपका एडमिशन लेना जो है एकदम ज़रूरी हो जाएगा, आपको एडमिशन लेना ही पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट जो है time schedule for second round online counselling for B.Ed 2021 का यहाँ पे edit of application form by the registered candidate, जो जो रजिस्टर किए थे वो डेट है 9 नवंबर से 12 नवंबर के बीच जो है आप लोग यहाँ पे एडिट कर सकते हैं एप्लीकेशन में, नाम वगैरह प्राप्तांक में या फिर कैटेगरी में कहीं भी कुछ जो है आप लोग चेंजिंग है उसको चेंज करना चाहते हैं, एडिट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। Publication of final state merit list जो सेकंड राउंड काउंसलिंग का होगा वो 16 नवंबर को पब्लिश किया जाएगा। फिर डिस्प्ले ऑफ सीट मैट्रिक्स वो 16 नवंबर को पब्लिश किया जाएगा 2021 को। Online registration and choice filling for seat allotment वो जो है आपका 17 नवंबर से 22 नवंबर के बीच आपका यहाँ पे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा और चॉइस फिलिंग होगा कि किस कॉलेज में आपको चॉइस करना है, कौन सा कॉलेज गवर्नमेंट है, कौन सा प्राइवेट है, सीट मैट्रिक्स कितना था फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में, वो भी आपको आई बटन में मिल जाएगा, या आप प्ले लिस्ट में जाके सेपरेट वहाँ पे देख सकते हैं b.ed admission 2021 का, वहाँ पे सारा हर एक स्टेप बाय स्टेप वीडियो बना हुआ है, वो वीडियो को देख के आप अपना जो है कर सकते हैं। Issue of provisional seat allotment letter 26 नवंबर से 4 दिसंबर के बीच कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और एडमिशन कंसर्न इंस्टीट्यूट 26 नवंबर 2021 तक कर सकते हैं।